वेलकम दोस्तों, आज के इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं कि आप किसी भी मामले की शिकायत दर्ज करने हेतु thana prabhari ko application कैसे लिख सकते हैं। तो दोस्तों, इस एप्लीकेशन को लिखने के लिए आपको कुछ नहीं करना है, सिंपल हम यहाँ ऊपर से स्टार्ट करेंगे। तो सबसे पहले आपको यहाँ सेवा में श्रीमान थाना प्रभारी महोदय यहाँ पर आपको लिख देना है। उसके बाद दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हैं मेरा जो पुलिस थाना है वो जयपुर में है, इसलिए मैं यहाँ पुलिस थाना जयपुर लिख देता हूँ। आपके यहाँ का जो पुलिस थाना है वो जिस जगह है वो आपको यहाँ पर लिख देना है। उसके बाद यहाँ पर आपको स्टेट का नाम लिख देना है, जैसे कि मेरा यहाँ राजस्थान है तो मैं यहाँ राजस्थान लिख देता हूँ। उसके बाद यहाँ पर आपको एक लाइन खाली छोड़ देनी है और यहाँ पर आपको विषय लिख देना है। तो विषय वही कि आप किस मामले में शिकायत दर्ज करना चाहते हैं। तो इसके सामने लड़ाई झगड़े की शिकायत हेतु आवेदन पत्र। तो यहाँ पर मैं लड़ाई झगड़े के लिए शिकायत दर्ज करना चाहता हूँ, इसलिए मैं यहाँ लड़ाई झगड़े की शिकायत हेतु आवेदन पत्र लिख देता हूँ। लेकिन आप जिस भी मामले में शिकायत दर्ज करना चाहते हैं वो आपको यहाँ पर लिख देना है। जैसे कि अगर आप चोरी के लिए लिख रहे हैं तो आपको यहाँ चोरी की शिकायत दर्ज करने हेतु आवेदन पत्र। अगर आप गुमशुदा की तलाश के लिए लिखना चाहते हैं तो गुमशुदा चल तलाश की शिकायत हेतु आवेदन पत्र। तो आप जिस भी मामले में शिकायत दर्ज करना चाहते हैं वो आपको यहाँ पर लिख देना है। उसके बाद फिर से आपको यहाँ पर एक लाइन खाली छोड़ देनी है और यहाँ पर आपको महोदय लिख देना है। उसके बाद हम अगली लाइन से स्टार्ट करेंगे और यहाँ पर आपको सविनय निवेदन है कि मेरा नाम रमेश कुमार है। तो दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हैं जैसे कि मेरा जो नाम है वो रमेश कुमार है, इसलिए मैं यहाँ रमेश कुमार लिख देता हूँ। इसकी जगह यहाँ पर आपका जो भी नाम है वो आपको यहाँ पर लिख देना है। उसके बाद मैं एक मध्यम वर्ग का कर्मचारी हूँ और मैं सुभाष नगर में अपने परिवार के साथ रहता हूँ। तो दोस्तों जैसे कि मैं यहाँ सुभाष नगर में रहता हूँ इसलिए मैं यहाँ सुभाष नगर लिख देता हूँ। आप जहाँ भी रहते हैं उस जगह का, उस गांव का या फिर उस सिटी का जो भी नाम है वो आपको यहाँ पर लिख देना है। तो सुभाष नगर में अपने परिवार के साथ रहता हूँ। मेरे मकान के पास के ही कुछ लड़के रात में शराब पीकर मोहल्ले में झगड़ा करते हैं और शोर मचाकर गलत शब्दों का प्रयोग करते हैं, जिससे मैं बहुत परेशान हूँ और मेरे पुत्र पुत्री भी ठीक से पढ़ाई नहीं कर पाते हैं। तो दोस्तों जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं मैं जिस मामले में शिकायत दर्ज करना चाहता हूँ उसको मैंने यहाँ पर लिखा है। तो आप यहाँ पर जिस भी मामले में शिकायत दर्ज करना चाहते हैं उसकी डिटेल यहाँ पर आपको लिख देनी है। जैसे कि चोरी के लिए, गुमशुदा के लिए, लड़ाई झगड़े के लिए या जिस भी मामले में आपको यहाँ पर शिकायत दर्ज करनी है उसकी डिटेल आपको यहाँ पर लिख देनी है। उसके बाद उन लड़कों के नाम मोहन, रोहन और सुरेश है। यहाँ पर दोस्तों क्या है कि मैं जो भी लड़के लड़ाई झगड़े करते हैं उनका जो भी आरोपी है उनका नाम लिखा है। अगर आपके भी मामले में कोई आरोपी है या उनका नाम आपको अगर पता है तो उनका नाम आपको यहाँ पर लिख देना है। अतः आपसे नम्र निवेदन है कि जल्द से जल्द ठोस कदम उठाकर हमारी समस्या का समाधान करें। इसके लिए मैं सदा आपका आभारी रहूंगा।
उसके बाद यहाँ पर आपको सह धन्यवाद लिख देना है और यहाँ पर आपको भवदी लिख देना है और उसके नीचे की साइड में आपका जो भी नाम है वो आपको यहाँ पर लिख देना है। जैसे कि मेरा यहाँ रमेश कुमार है तो मैं यहाँ रमेश कुमार लिख देता हूँ। उसके बाद यहाँ पर आपको पता लिखना है और पते के सामने आपका जो भी एड्रेस है, जो भी आपका कंप्लीट एड्रेस है, वो एड्रेस आपको यहाँ पर लिख देना है और उसके नीचे आपको दिनांक लिखना है और दिनांक के सामने आप जिस भी दिन ये एप्लीकेशन लिख रहे हैं उस दिन की दिनांक तारीख आपको यहाँ पर लिख देनी है। इसके बाद दोस्तों आपका थाना प्रभारी को जो एप्लीकेशन है ये पूरी तरीके से कंप्लीट हो चुकी है। इसके बाद आपको इसमें कुछ भी नहीं बना है, जो कि एकदम आसान तरीका था। तो बस दोस्तों यही था सिंपल प्रोसेस किसी भी मामले में थाना प्रभारी को एप्लीकेशन लिखने का। तो प्लीज वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर दीजिएगा।